दोस्तों, शैलेश आईटीआई क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। आप लोग का पसंदीदा व बेस्ट क्लासेस लेके आ चुका हूँ DRDO Ceptam-10 ITI Technician part 31 trade theory का आ गया सिलेक्शन वाला वीडियो। निमी पैटर्न के बेस्ट एमसीक्यू क्वेश्चन, जिसको नौकरी चाहिए वह जरूर देखें। रोज सुबह सात बजे पच्चीस क्वेश्चन, दस मिनट 100% सिलेक्शन। केवल व केवल आपको अपने 24 घंटा में से 10 मिनट देना है दोस्तों। आपको मिलेंगे निमी के बेस्ट 100% सिलेक्शन वाले क्वेश्चन, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आइए मैं लेके चलता हूं आज के पहला क्वेश्चन की तरफ, जो कि आज का पहला है। इसमें 26 नंबर का मिलिंग फिक्सर के बेस प्लेट के नीचे भाग में टेनस क्यों प्रदान किया जाता है? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों कि फिक्सर को सही तरह से लोकेट करने के लिए ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, इसका ऑप्शन डी करेक्ट है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने 27 नंबर का, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। ड्रिल जिग में ड्रिल बुशेस का उद्देश्य क्या होता है? तो ड्रिल जिग में ड्रिल बुशेस का उद्देश्य इसमें बता दूं तो वह है कटिंग टूल को गाइड करना, लोकेट करना, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से 28 नंबर का क्वेश्चन आ चुका है, जो कि आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट रहने वाला है कि इस फिक्सर का नाम क्या है। तो आपको दिखा दे फिगर, इस फिगर का आपको देख के पहचानना है कि इस फिक्सर का नाम क्या है दोस्तों। तो इसमें आपका है इंडक्शन फिक्सचर, यानी कि ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है 29 नंबर का। 29 नंबर का मैं आपको दिखा दूं तो यह आपका फोर्थ सेमेस्टर यानी कि लास्ट सेमेस्टर का है। सारे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, तो क्लास को आप मिस न करें, हर एक क्लास को देखें, बहुत ही बेस्ट क्वेश्चन है। एल्युमिनियम धातु का रंग क्या है? तो एल्युमिनियम धातु का इसमें रंग होता है दोस्तों वाइट ग्रेस, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए थर्टी नंबर का, जो कि यह भी बेस्ट क्वेश्चन है। किस अयस्क से सीसा धातु उत्पन्न होती है? तो किस अयस्क से इसमें मैं बता दूं तो आपका हो जाएगा ग्लेन, यानी कि ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट थर्टी वन नंबर का क्वेश्चन आ चुका है, सीसा, टीन, तांबा और एंटीमनी के मिश्र धातु का नाम क्या है? तो सीसा, टीन, तांबा और एंटीमनी के मिश्र धातु का नाम आपका हो जाएगा बेबी मेटल, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है दोस्तों थर्टी टू नंबर का, मुंतुज धातु में तांबा और जस्ता का अनुपात क्या होता है? तो इसमें आपका हो जाएगा सिक्सटी रेशियो फोर्टी, यानी कि ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। उसके बाद से थर्टी थ्री नंबर का क्वेश्चन आ चुका है, बॉक्साइट अयस्क से किस धातु को निकाला जाता है? तो इसमें हो जाएगा एल्युमिनियम को निकाला जाता है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फोर नंबर का, पेंट बनाने में किस धातु का उपयोग किया जाता है? तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों लेड का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद से नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए क्वेश्चन है थर्टी फाइव नंबर का कि किस प्रकार का बेल्ट ड्राइव संचालित शाफ्ट ड्राइव करने के लिए विरोध को घुमाएगा, तो इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा थर्टी फाइव में क्रॉस बेल्ट ड्राइव, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है थर्टी सिक्स नंबर का कि बेल्ट फास्टनर का नाम क्या है, तो फिगर में आपको देख के इस बेल्ट फास्टनर का नाम बताना है दोस्तों। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा इसमें अलाइग्रेटेड टाइप, यानी कि एलिग्रेटेड, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है थर्टी सेवन नंबर का, इस गियर का प्रकार क्या है, तो इस गियर का प्रकार आपको बताना है। तो इसमें बता दूं इस गियर का नाम है मीटरे गियर, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से थर्टी एट नंबर का आ चुका है जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट आपके लिए क्वेश्चन रहने वाला है दोस्तों कि बेल्ट ड्राइव में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम बताना है, तो इसका आपको देख के नाम बताना है। तो ये है आपका ऑलरेडी इसको जानते होंगे, जॉकी पुली, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नाइन नंबर का, जो कि ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है, किस प्रकार का गियर ड्राइव रोटरी चाल को रैखिक चाल में बदलता है, तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों rack and pinion, option C इसका राइट आंसर है। उसके बाद से फोर्टी नंबर का आ चुका है क्वेश्चन, गियर में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम बताइए, तो इसमें जो एक्स के रूप में इस चिन्हित किया गया इसका नाम बताना है, तो इसके में आपका हो जाएगा अंडेमन, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए आ चुका है जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट ये भी है, दो फिक्स्ड पुल्ली के बीच बेल्ट के तनाव को कैसे समायोजित करें, तो दो फिक्स पुल्ली के बीच को कैसे तनाव को समायोजित करें, तो इसमें हो जाएगा आदर्श पुल्ली को फिक्स करके, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों फोर्टी फोर नंबर का, जो कि पावर ट्रांसमिशन में वर्टिकल बेल्ट ड्राइव का इस्तेमाल क्यों नहीं करना चाहिए, तो पावर ट्रांसमिशन में वर्टिकल बेल्ट ड्राइव इस्तेमाल क्यों नहीं करना चाहिए, तो इसमें हो जाएगा आपका गुरुत्वाकर्षण खिंचाव और फिसलन के कारण, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और मैं बता दूं इससे पहले थर्ड सेमेस्टर तक के सारे एमसीक्यू क्वेश्चन का वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है, उसका लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो उसको भी आप जरूर देखें, क्योंकि सारे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो हर एक वीडियो को वॉच करें, आपके लिए बेहतर बहुत इसका मिलने वाला है, क्योंकि बेहतरीन हर एक क्लास रहने वाला है। कपलिंग का नाम क्या है, तो इस कपलिंग का आपको नाम बताना है, तो इस कपलिंग का मैं नाम बता दूं तो यह है आपका, इसमें आपका हो जाएगा फ्लैट, यानी कि ऑप्शन फोर्टी फाइव का करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से फोर्टी सिक्स नंबर का आ चुका है क्वेश्चन, पावर ट्रांसमिशन में पुली का फेस क्राउन क्यों होता है? तो पुली का फेस क्राउनिंग के लिए इसमें बता दूं तो ये है आपका बेल्ट को केंद्रित रखने के लिए, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से फोर्टी सेवन नंबर का क्वेश्चन आ चुका है, बी निर्माण के दौरान की गई गतिविधियों का कौन सा आलेखी प्रतिनिधित्व है? तो फोर्टी सेवन नंबर में हो जाएगा प्रक्रिया चार्ट, यानी कि ऑप्शन सी बी इसका राइट आंसर है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट है। उसके बाद से फोर्टी एट नंबर का क्वेश्चन आ चुका है, फर्स्ट और लूज पुली असेंबली में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम बताना है। तो ये है आपका एक्स के रूप में चिन्हित भाग, यहाँ पे दिखा रखा है, इसका आपको नाम बताना है। तो इसका मैं बता दूं करेक्ट हो जाएगा क्राउन पुली, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। उसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट, वो है दो मैटिंग गियर पर काल्पनिक सर्कल कौन सा है? तो दो मैटिंग गियर पर काल्पनिक सर्कल इसमें है आपका पिच सर्कल, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है दोस्तों। तो ये था आज का 25 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। और इसी के साथ मैं बता दूं कि इससे पहले का अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो उन सबको भी देख लीजिए। और फोर्थ सेमेस्टर का यह स्टार्ट है, जो लोग नए हैं वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट 25 क्वेश्चन के साथ, best important DRDO Ceptam-10 के लिए क्वेश्चन है तो नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।